नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह। इस वक्त बड़ी खबर आ रही है हरियाणा के kurukshetra से। kurukshetra में जिस तरीके से महाभारत हो रही थी पंजाब पुलिस hariyana police के बीच, और उसी बीच पहुंचती है delhi police, और delhi police को सौंपे गए हैं तजिंदर पाल सिंह बग्गा। जी हां, बीजेपी के प्रवक्ता तजिंदर पाल सिंह बग्गा delhi police को सौंप दिए गए। इससे पहले आपको बता दें कि पंजाब पुलिस ने उनकी गिरफ्तारी की थी। गिरफ्तारी करने के बाद उन्होंने कई सारी गलतियां की थी, जिसको लेकर बीजेपी लगातार केजरीवाल पर हमलावर थी और साथ ही पंजाब की सरकार पर भी, क्योंकि पंजाब में एफआईआर दर्ज होती है, जबकि ये मामला है दिल्ली का। दिल्ली के सीएम arvind kejriwal पर टिप्पणी की जाती है और जो करता है वो भी दिल्ली में रहता है, लेकिन मामला दर्ज हो जाता है पंजाब में और फिर पंजाब पुलिस बिना किसी इंफॉर्मेशन के उनको गिरफ्तार कर लेती है। आपको बता दें कि कोई भी अगर दूसरे स्टेट की पुलिस किसी स्टेट में जाती है तो पहले उसे लोकल पुलिस को इन्फॉर्म करना होता है, लेकिन पंजाब की पुलिस ने ऐसा नहीं किया। सुबह ही सुबह तजिंदर पाल सिंह बग्गा के घर पहुंचती है पंजाब पुलिस, उन्हें गिरफ्तार करती है और उन्हें मोहाली के कोर्ट में पेश करने के लिए ले जाती है, लेकिन रास्ते में ही हरियाणा की जो पुलिस है वो रोक देती है। उसके बाद बयान आता है हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज का, और वो ये बताते हैं कि हम तजिंदर पाल सिंह बग्गा को delhi police को सौंपेंगे, क्योंकि ये जो मामला है वो अपहरण का दर्ज हो जाता है। दरअसल delhi police ने इस मामले को दर्ज किया कि तजिंदर पाल सिंह बग्गा का अपहरण हो गया है और उसके बाद ही hariyana police ने ये कदम उठाया और उसके बाद गृह मंत्री का जो बयान आया उसके बाद ही ये साफ हो गया था कि अब तजिंदर पाल सिंह बग्गा को delhi police को सौंपा जाएगा। और अब delhi police जब kurukshetra पहुंचती है तो तजिंदर पाल सिंह बग्गा को उन्हें सौंप दिया जाता है। लेकिन इसी बीच एक बड़ी अपडेट आ रही है, पंजाब पुलिस जिसके हाथ कुछ भी नहीं लगा है, अब वो ये कह रही है कि ये मामला अपहरण का नहीं है, हमने कानूनी प्रक्रिया का जो भी पालन है वो किया है, हमने पांच बार उन्हें समन दिया था, वो जो भी हम पूछताछ कर रहे थे उसमें सहयोग नहीं कर रहे थे, बार बार उन्हें समन भेजा जा रहा था लेकिन कोई भी जवाब नहीं आ रहा था, इसीलिए हमने गिरफ्तारी की है। अब ये जो पंजाब पुलिस की तरफ से हवाला दिया जा रहा है, इसको लेकर उन्होंने कहा है कि हम हाई कोर्ट भी जाएंगे इस मामले को लेकर, हमारी कोई इसमें किसी भी प्रकार की हमने गलती नहीं की है। लेकिन जो गलती उन्होंने सबसे बड़ी की है यही की है कि इंफॉर्मेशन नहीं दी गई थी delhi police को, और इसी के चलते delhi police के हाथ में ये पूरा मामला आ गया है। और जिस तरीके से arvind kejriwal और पंजाब की सरकार पर सवाल उठ रहे थे, उन पर एक और भी बीजेपी के पास मौका मिल गया है उन्हें चिढ़ाने के लिए, और इसीलिए लगातार सोशल मीडिया पर बहुत सारे बीजेपी के नेता हैं जो इसको लेकर कमेंट कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि किस तरीके से केजरीवाल की हार हुई है, और ये दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से चौड़े होकर तजिंदर पाल सिंह बग्गा जिनको ले जाया गया था अब वो वापस आ रहे हैं। अब इसी को लेकर बात करते हैं सोशल मीडिया पर बीजेपी के नेताओं की, जिनकी प्रतिक्रिया आ रही है इस मामले को लेकर। लगातार वो विरोध जता रहे थे, चाहे कपिल मिश्रा हो या तमाम नेता इस मामले को लेकर लगातार हंगामा कर रहे थे। यहां तक कि बीजेपी के जो कार्यकर्ता हैं वो सड़कों पर भी उतर आए थे।
और ये मांग कर रहे थे कि जल्द से जल्द उन्हें delhi police को सौंपा जाए या फिर उन्हें उनके घर छोड़ा जाए, क्योंकि ये जो पूरा मामला है राजनीति से प्रेरित है। अरुण यादव जो कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने इस पर एक ट्वीट किया है और लिखा है कि तजिंदर बग्गा दिल्ली आने के लिए रवाना हो चुके हैं, उधर पंजाब पुलिस हिरासत में है और बग्गा जी छूट गए हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता शहजाद पूनावाला का भी इस पर ट्वीट आया है। उन्होंने लिखा है कि thank you amit shah ji, welcome back home Tajinder Bagga भाई। और साथ ही उन्होंने एक कोट भी लिखा है और ये बताया है कि किस तरीके से केजरीवाल की हार हुई है और वहीं तजिंदर पाल सिंह बग्गा को प्रेज किया गया है। उन्होंने लिखा है कि चिड़ियों से मैं बाज लड़ाऊं, सवा लाख से एक लड़ाऊं, तभी गोविंद सिंह नाम का हूं। लगातार तजिंदर पाल सिंह बग्गा को ये कहा जा रहा था कि वो एक सच्चे सरदार हैं और वो डरते नहीं हैं और केजरीवाल को वो मुंह तोड़ जवाब देंगे। और जैसे ही उनकी वापसी हुई है उसके बाद बीजेपी लगातार आक्रामक हो गई है और इससे पहले भी लगातार बीजेपी arvind kejriwal और इसके साथ ही पंजाब की सरकार पर सवाल उठा रही थी। और इसके साथ ही कुमार विश्वास का भी ट्वीट आया था। उन्होंने इस मामले को लेकर केजरीवाल सरकार को और पंजाब पुलिस और पंजाब सरकार तीनों को उन्होंने इस मामले को लेकर उन तीनों पर निशाना साधा था। और उसके बाद से ये साफ हो गया था कि यहाँ पर गलती जो है वो पंजाब पुलिस की है और केजरीवाल की हार होनी ही है।